विचारों की ऊर्जा ने जीवन बदल दिया। एक समय की बात है, एक आदमी जिसे राजीव नाम से जाना जाता था, गांव में एक सामान्य जीवन जी रहा था। वह दिनभर कृषि काम में व्यस्त रहता था, लेकिन उसका मन कहीं और था। एक दिन राजीव गांव की पुस्तकालय में गया और वहां एक किताब मिली, जिसका नाम था सपनों का सफर। उसने उस किताब को पढ़ने की शुरुआत की और उसकी दुनिया में कुछ अलग ही बदलाव आने लगे। राजीव के विचार बदलने लगे और उसने एक नई दिशा में कदम रखा। वह नए कौशल सीखने और अपने सपनों को पूरा करने के लिए मेहनत करने लगा। उसकी मेहनत और संघर्ष ने उसे एक सफल व्यक्ति बना दिया। राजीव की कहानी सबको ये सिखाती है कि विचारों की ऊर्जा किसी को भी बदल सकती है और सपनों को हकीकत बना सकती है। ये दिखाती है कि सही दिशा में आपकी मेहनत और विश्वास आपको आपके लक्ष्यों तक पहुंचा सकते हैं।